अज़ों दो दिशिस मुद्ध नायक फिर आज वे अब सभी का स्वागत हैं अजके आज वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे डेक्स्टॉप को वाइफाई राउटर से कनेक्ट करते हैं वाइफाई के जरिए आपका डेक्स्टॉप को आपका राउटर से वाइफाई से कनेक्ट करने के लिए आपका मादरबोर में वाइफाई कार्ड होना चाहिए अगर आपके मादरबोर में वाइफाई कार्ड नहीं है उसके लिए आप यूस्बी वाइफाई अडप्र ले सकते हो जिसके जरी आप वाइफय होट्सपर कर सकते हो या आपका डेश्टोप को वाइफय राउटर में कनेक कर सकते हो वाइफय के जरीए USB वाइफय अडाप्टर आपको 200 से 300 रुबे में अनलाइन पर मिल जाएगा और इस पूटकर लिंक आपको डेस्ट में मिल जाएगा आपको वह पर जाके देख सकते हो और इसके साथ हमको एक CVD मिलता है अगर आपको कम्पीटर का उपरेटिंग सिस्टम विंडेस 7 या उससे नीचे है तो उसके लिए आपको एक CVD में जो ड्राइबर है विंडेस 7 या उससे नीचे का उपरेटिंग सिस्टम में विंडेस ड्राइबर इंस्टल नहीं होता है अगर आपका कम्पीटर का उपरेटिंग सिस्टम विंडेस 8 या उससे जाधा है तो उसके लिए आपको CVD नहीं चाहिए विकाज Wifi Diver Windows 8 या उससे उपर का भर्षन में विंड विल्ट OS के साथ आता है तो चलिए हम विंडेस 7 में Doubleland Diver इंस्टल करके एंड इसे वाइफा से कनेक्ट करके देखेंगे में देखेंगे कैसे WiFi腳 कर सकते हैं जा देख लीजे मैं इने देशन में आ गया तो चलिए सबसे पहले डब्लो करते हैं आप इसे इन्सेल कर दीजिए आप मेरा Wi-Fi अडप्टर पहले से मेरा मेरा डेक्स्टॉक से कानिक्ट है देखिए यहां पर मेरा Wi-Fi राउटर आ गया है तो चलिए हम इसे कनेक्ट कर लेते हैं मैंने मेरा पास्वर्ड टाइप किया देन एंडर किया और देख लिए मेरा डेक्स्टोर मेरे राउटर से कनेक्ट हो गया गया हम ऊंडरा ना इक है कलub कर सरधे देखे लिए उसके साथ ही आ पर देखिए देखिए बिना डाइफर इंशल के मेरा एक्सटोर काम कर रहा है बास्वर्ड देंक्ट कर लेते और चम्पीश्टार एंद मेरे राउटर से कनेक्टर लेता हूं एंड देख लिए कानेक्ट हो गया और मेरा desktop से land remove गर देता हूँ इदेख लिए मेरा desktop मेरा router से wifi से connect है हम लोग ने देख लिया कैसे desktop को wifi से connect करते हैं चलिए अब देख लिए कैसे wifi hotspot create करते हैं अगर आप wifi hotspot create नायते हो तो उसके लिए आपको बहुत सा software मिल जाएगा आप उसके मदद से Wi-Fi hotspot create कर सकते हो Like, Connectify, Virtual Router Plus, My Public Wi-Fi, M Hotspot इन सारे software के link आपको डेस्ट में मिल जाएगा बाट मैं आज ओ इंडेस्टेन में बीना software यूज़ किये Wi-Fi hotspot create करके दिखाऊंगा उसके लिए Simply आप नेटवर्प and Internet setting में क्लिक कीजिए उसके बाद यहाँ पर Mobile hotspot इसमें क्लिक कीजिए उसके बाद आप कहां से Internet share करना आते हो आपका Wi-Fi से या आपका Lens से आप यहाँ से Slip कर दीजिए उसके बाद यहाँ पर Edit में क्लिक कीजिए आपका Wi-Fi का Name and Password टैप कर दीजिए सिब में क्लिक कीजिए तो बाद इसे On कर दीजिए आपका देख लीजिए मैं मेरे Mobile पर आ गया और इसमें देखिए दो Wi-Fi दिखा रहा है एक मेरा राउटर का Wi-Fi दूसरा Wi-Fi एडप्टर का Wi-Fi है तो चलिए मैं मेरे Desktop से Connect लेता हूँ देन Password टाइप किया देन Connect में क्लिक किया और देख लीजिए मेरे Phone मेरे Desktop का Wi-Fi में Connect हो गया और यहाँ भी आप देख सकते हो मेरे device आ गया है वीडियो चलेगी तो Like & Share कीजिए उसके साथ साथ कमेंट करना मत भूलिए और सबसे जलुरी बात मेरे icer, Computer, Mobile & Internet वीडियो पाने के लिए मेरे जन सब्सक्राइब कीजिए नच्छ सब्सक्राइब कीजिए